Hello friends, welcome back to the karmbir's corner. दोस्तों, आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ हमारी किचन में हमारी chimney, हमारा ओवन, माइक्रोवेव, एग्जॉस्ट फैन, जहाँ हमारे कुछ वो बर्तन जिन पर ऑयल जम जाता है, जिन पर खाने के निशान लग जाते हैं, जिन पर चिपचिपाहट होने लगती है, फैट जम जाती है, उन चिपचिपाहट करते chimney, माइक्रोवेव, एग्जॉस्ट फैन को हम किस तरीके से साफ़ करें, आज मैं आपके साथ वही शेयर करने जा रही हूँ। हमारी किचन की बाकी सभी चीज़ों से ज़्यादा सबसे ज़्यादा गंदी होने वाली होती है chimney, क्योंकि जो भी हम खाना बनाते हैं, जो भी कोई हम चीज़ फ्राई करते हैं, सबसे ज़्यादा असर हमारी chimney पर ही होता है। जब भी हम खाना बनाते हैं या फिर कुछ फ्राई करते हैं, वो डायरेक्ट हमारी chimney पर जाकर लगता है और ऐसे धीरे धीरे करते करते एक दिन हमारी chimney की ऐसी कंडीशन हो जाती है कि उसमें से इतनी फैट जम जाती है, ऑयल उसके नीचे तक गिरने शुरू हो जाता है और वो पूरी तरह से चिपचिपाहट करने लगती है। उस चिपचिपाहट करती हुई chimney को हम किस तरीके से बहुत ही इजी वे में, बहुत ही कम खर्च में हम किस तरीके से साफ़ करें, आज आपके साथ वही शेयर करने वाली हूँ। उसके लिए हम एक पेस्ट तैयार करेंगे, एक क्लीनर तैयार करेंगे। इस क्लीनर को बनाने के लिए मैं दो चम्मच मीठा सोडा ले रही हूँ, एक बर्तन में डालूंगी और दो चम्मच मैं प्रिल डिश वॉश यूज़ कर रही हूँ। आप कोई भी जो डिश वॉश घर पर यूज़ करते हैं वो ले सकते हैं, लेकिन वो लिक्विड होना चाहिए। दो चम्मच मैं डिश वॉश लूँगी, दो चम्मच मीठा सोडा, इन दोनों को एक साथ में डालकर एक पेस्ट तैयार करूँगी। जब ये पेस्ट बन जाए उसके बाद मैं इसके बीच चार चम्मच वाइट विनेगर लूँगी। अगर आपके पास विनेगर ना हो तो आप चार चम्मच नींबू का रस भी ले सकते हैं। चार चम्मच विनेगर डालकर मैं इन तीनों चीज़ों को फिर से मिक्स करूँगी। अब जब मीठा सोडा के बीच विनेगर डालेंगे, आप देखेंगे कि ये क्या रिएक्शन करता है, ये फूलने लगता है, ये ऊपर जग सी बनने लगती है। जब ये मिक्स हो जाए उसके बाद एक हम स्क्रबर लेंगे, जो भी आप घर पर बर्तन साफ़ करने के लिए लेते हैं आप वो ले सकते हैं। उस स्क्रबर के ऊपर मैं उस पेस्ट को लगाकर आप chimney की साइड पर जहाँ जहाँ भी वो गंदगी है, फैट है, चिपचिपाहटपन है, वहाँ वहाँ पर मैं इसे लगा दूँगी। मैं जस्ट पेस्ट को लगाकर हल्का सा इसे स्क्रबर के साथ रगड़ूंगी, हमें ज़्यादा रगड़ने की ज़रूरत नहीं, क्योंकि जो हमने क्लीनर बनाया है इसके साथ इजी से वो साफ़ हो जाएगा। बिलीव मी दोस्तों, मैंने इस chimney को साफ़ करने के लिए बहुत अच्छे अच्छे महंगे महंगे क्लीनर यूज़ किए, लेकिन इतना बेस्ट रिजल्ट मुझे कभी भी नहीं मिला जितना इस पेस्ट को लगाने के साथ साफ़ करने से मुझे मिला। मैंने इस पेस्ट को chimney के ऊपर लगाकर हल्का सा रगड़ लिया। अब मैं इसे 10 मिनट के लिए ऐसे छोड़ूंगी। जब तक ये 10 मिनट होते हैं तब तक मैं filter को उतारूंगी, क्योंकि ये filter बहुत गंदे हैं, ऊपर साफ़ नहीं हो सकते, इसीलिए मुझे इन्हें नीचे ही उतारना होगा। मैं इन्हें साफ़ करूँगी। आप देख सकते हैं filter कितना ऑयली शो हो रहा है, कितनी चिपचिपाहट उस पर फैट आपको शो हो रही होगी। तो अब मैं इस filter के ऊपर भी सेम वही पेस्ट को लगा दूँगी। सारे filter के ऊपर हम इस पेस्ट को लगाकर इसे भी 10 मिनट के लिए छोड़ेंगे, क्योंकि बहुत फैट जमी हुई है इसके ऊपर। दोनों साइड पर मैं इस पेस्ट को लगाऊंगी।
इस filter को प्रॉपर तरीके से साफ़ करने के लिए मैं बहुत बार इस filter के ऊपर उबलता हुआ पानी डाल चुकी हूँ। इस filter को उबलते हुए पानी के बीच डुबो कर रख चुकी हूँ, लेकिन ये प्रॉपर तरीके से कभी भी उतना साफ़ नहीं हुआ जितना इस पेस्ट को लगाकर मैंने इसे जब साफ़ किया तो वो इतना बेस्ट रिजल्ट मुझे मिला। उसके अंदर तक की जो फैट थी वो भी बाहर निकल चुकी थी। मैंने filter को पेस्ट लगाकर 10 मिनट के लिए छोड़ दिया। इधर chimney को 10 मिनट हो चुके हैं तो अब मैं इसे साफ़ करती हूँ। मैं जहाँ पर कोई भी स्क्रबर नहीं यूज़ कर रही, simple मैं कपड़े के साथ पोंछती जा रही हूँ। तो आप देख सकते हैं कि कपड़े के साथ पोंछने से ही मेरी सारी chimney कैसे साफ़ होती जा रही है। उस पर जो भी चिपचिपाट गंदापन था वो कैसे उतरता जा रहा है, क्योंकि हमने जो इसके लिए क्लीनर बनाया है उसे लगाने के बाद हमें ज़्यादा रगड़ने की ज़रूरत नहीं है। simple पोंछेंगे तो वो भी साफ़ हो जाएगी। आप जहाँ पर देख सकते हैं हमारी chimney जस्ट साफ़ ही नहीं हुई, वो चमकने भी लगी, उसमें एक शाइन भी आने लगी। अब filter को भी 10 मिनट हो चुके हैं पेस्ट लगी को। 10 मिनट बाद मुझे filter को ज़रूर हल्का सा रगड़ना होगा क्योंकि ये बहुत ग्रीसी हो रखा है, बहुत ऑयल इसमें जम चुका है। तो थोड़ा सा रगड़ने के बाद मैं इसके ऊपर गर्म पानी डाल रही हूँ, हल्का जो टैप का गर्म पानी है वो डालकर इसे धोऊंगी। आप देख सकते हैं कितना गंदा पानी निकल रहा है। ये जो गंदा पानी है वो filter के बीच तक, अंदर तक जो फैट ग्रीस जमी हुई थी, जो ऑयल जमा हुआ था वो सारा निकल रहा है। इस पेस्ट के साथ अंदर तक filter की सफाई हो जाती है। अब जहाँ पर देख सकते हैं filter साफ़ होने के बाद उसकी क्या कंडीशन है, हर साइड से वो बिल्कुल साफ़ हो चुका है, अंदर तक उसकी फैट निकल चुकी है। अब मैं आपको इसे ऊपर लगाकर दिखाती हूँ। आप दोनों filter में देख सकते हैं, एक filter साफ़ है और एक अभी साफ़ होने वाला है। कितना चेंज आ चुका है जो साफ़ हो चुका है। और ऊपर आप शाइन भी देख सकते हैं कि chimney भी साफ़ तो हुई हुई, उसके साथ वो शाइन भी करने लगी। दोस्तों आप भी इसी तरह अपनी चिपचिपाहट करती हुई greasy chimney, exhaust fan, oven, microwave या कोई भी ऑयली आपका बर्तन जिस पर ऑयल जम चुका है, फैट लग चुकी है, उसे आप इस तरीके से साफ़ कर सकते हैं। अब दोनों filter साफ़ होने के बाद और chimney को आप देख सकते हैं कितने अच्छे तरीके से वो साफ़ हो चुकी है। अब मैं आपको यहाँ पर अपना ओवन साफ़ करके बता रही हूँ इसी पेस्ट के साथ। वैसे तो हमारा ओवन कोई ज़्यादा ख़राब नहीं है, वो गंदा नहीं है, लेकिन मैं आपको साफ़ करके दिखाऊंगी कि देखिए स्टील को हम इस पेस्ट के साथ साफ़ करते हैं तो वो कैसे न्यू जैसा चमकने शुरू हो जाता है, उसमें कैसे शाइन आने लगती है। आप हाथों के निशान से लेकर ग्रीस हो चुकी चीज़ को इस पेस्ट के साथ बिल्कुल अच्छे तरीके से साफ़ कर सकते हैं। ओवन ज़्यादा गंदा ना होने के कारण मैं उसे उसी टाइम जब पेस्ट अप्लाई करूँगी उसी टाइम फिर से कपड़ा लूँगी, उसके साथ उसे पोंछ दूँगी, साफ़ कर दूँगी। मुझे ये उसे कोई भी पाँच दस मिनट के लिए छोड़ने की ज़रूरत नहीं। अगर कंडीशन आपकी जो भी आप साफ़ करने वाले हैं उसकी ज़्यादा कंडीशन ख़राब हो तो फिर आप उसे पाँच दस मिनट के लिए छोड़ें, अदरवाइज़ आप साथ में भी साफ़ कर सकते हैं। आप देख सकते हैं मैं साफ़ कपड़े के साथ उसे साफ़ करती जा रही हूँ तो आपको सामने दिखाई देगा कि देखिए कैसे ओवन शाइन करने लगा है, कितनी उसमें शाइन आ चुकी है।
दोस्तों, कैसा लगा आपको मेरा आज का DIY क्लीनर? आप भी इसे ज़रूर बनाइए और घर पर इसे ज़रूर यूज़ कीजिएगा। आपको यूज़ करने के बाद जो भी इसका रिजल्ट मिलता है वो मेरे साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा। अगर आपके लिए आज की वीडियो थोड़ी सी भी हेल्पफुल होती है तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक, शेयर एंड कमेंट करना मत भूलिए। ओके फ्रेंड्स, फिर मिलती हूँ आपको नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye and take care.